क्या जीत से आगाज करेगी टीम इंडिया? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। जिस तरीके से आज ऑस्ट्रेलिया और भारत में जो मैच हुआ, इस मैच में भारतीय गेंदबाजों का पूरा बोलबाला रहा, खास करके स्पिनर डिपार्टमेंट का, क्योंकि स्पिनर आपके बॉलरों ने तीस ओवर में गेंदबाजी की, तीस ओवर में छः विकेट चटकाए। अगर बात की जाए जिस तरीके से कुलदीप यादव की या रविचंद्रन अश्विन की या रविंद्र जडेजा की, तो तीनों ने मिलकर तीस ओवर में छः विकेट चटकाए। यानी कि जो ऑस्ट्रेलियाई की बैटिंग लाइनअप की कमर कहा जाता है, उसकी रीढ़ कहा जाता है, उसको पूरी तरीके से तोड़कर रख दिया। ना मिडिल आर्डर चला इनका, ना लोअर आर्डर, ना ओपनिंग जोड़ी काम आ सकी। बिल्कुल सही, जिस तरीके से मिचेल मार्श पिछले लंबे समय से अच्छे फॉर्म में चल रहे थे, अच्छे फॉर्म से गुजर रहे थे, लेकिन आज इस मैच में पूरी तरीके से फेल रहे वो और शून्य रन पर आउट हुए। हाँ, ये अलग बात है कि कुछ समय तक एक बार ये लगा कि क्या पता स्टीवन स्मिथ और डेविड वार्नर जो पारी को संभाल रहे थे वो लंबे स्कोर तक लेके जाएंगे, लेकिन वो उनके उम्मीदों पर पानी फेरा कुलदीप यादव ने डेविड वार्नर को विकेट लेकर, डेविड वार्नर को कैच आउट कराकर, और जिस तरीके से फिर लास्ट में मार्नस लबुशेन बॉलिंग करने आते हैं, स्टीवन स्मिथ के साथ एक छोटी साझेदारी होती है उनकी, लेकिन वो भी विफल रही। यानी कि आप ये समझिए कि जिसके पास डेविड वार्नर जैसा ओपनर, मिचेल मार्श हों, जिसके पास स्टीवन स्मिथ हों, जिसके पास मार्नस लबुशेन हों, या फिर एलेक्स कैरी जैसा एक बढ़िया विकेट कीपर हो और ग्लेन मैक्सवेल जैसा एक अच्छा ऑलराउंडर हो, वो टीम दो सौ रन भी नहीं बना सकी, यानी कि एक सौ निन्यानवे रनों पर ऑल आउट हो गई और अपने पूरे पचास ओवर भी नहीं खेल पाए। अगर बात की जाए तो इस ऑस्ट्रेलियाई टीम में सबसे ज़्यादा रन बनाए डेविड वार्नर ने बावन गेंदों पर इकतालीस रन, और उनके बाद स्टीवन स्मिथ ने इकहत्तर बालों पर छियालीस रन। वहीं पारी के लास्ट में मिचेल स्टार्क जो उनके प्रमुख तेज गेंदबाज हैं, वो आकर अट्ठाईस रनों की पारी खेली, जिसके चलते ऑस्ट्रेलिया टीम एक सौ निन्यानवे पर पहुंच गई। नहीं तो एक समय ये लग रहा था कि ऑस्ट्रेलिया की टीम एक सौ साठ या एक सौ सत्तर पर सिमट जाएगी। अब देखना ये होगा कि इस स्पिन पर इस स्पिन पिच पर कितना सक्सेस होते हैं ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के पास भी एडम जाम्पा जैसा बॉलर हैं, ग्लेन मैक्सवेल भी उनके पास हैं जो रेगुलर बॉलिंग नहीं करते, लेकिन हाल ही में हुए भारत और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में उन्होंने भी चार विकेट चटकाए थे। इस पिच पर मिचेल स्टार्क कितना कारगर साबित होते हैं या इस पिच पर जॉश हेजलवुड जो नंबर इस समय बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं वो कितना कारगर साबित होते हैं। अगर बात की जाए तो आज हो सकता है कि Rohit Sharma के साथ ईशान किशन ओपनिंग का जिम्मा संभालें, क्योंकि शुभमन गिल जो हैं वो बुखार के चलते उस पहले मैच से बाहर हैं। शुभमन गिल ने भी बढ़िया प्रदर्शन किया, दो हज़ार तेईस में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले पहले वो बल्लेबाज बने हैं। और वहीं अगर ओ डी आई रैंकिंग की बात की जाए तो नंबर दो ओ डी आई रैंकिंग पर हैं। फिलहाल ये पूरा मैच की जानकारी आपको हम पल पल का अपडेट देते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।